एक तरफ जहाँ धान की पराली को जलाने से होने वाले भयंकर प्रदूषण से बचाव के लिए विभिन्न प्रयास किए जा रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ ग्वालियर की लाल टिपारा गौशाला में इस पराली से रोजगार के कई साधन भी सामने आ रहे हैं। पराली के माध्यम से गौशाला में कई सारी ऐसी चीज़ें बनाई जा रही हैं जो कि ना सिर्फ आपके घर की शोभा बढ़ाएँगी, बल्कि बेहद किफ़ायती दामों पर एक अच्छा और सुनिश्चित उपाय भी बनकर सामने आ रही हैं।
देखिए, ये तो गौ माता का आहार है। गौ माता को कुछ भी न मिले तो केवल इसे, हमारे यहाँ तो इसको प्यार कहते हैं। तो भैया, प्यार को जलाया जा रहा है, इससे प्रदूषण भी फैल रहा है और गौ माता भी भूखी रह रही है। पहले जब चैत्र कट जाता था तो गाय स्वच्छंद होकर विचरण करती थी, कोई रोकने टोकने वाला था। अब घर, अब खेत में ही आग लग जाएगी तो गाय का तो आहार पूरा खत्म हो गया। इसके कारण सब प्रकार से हानि ही हानि हो रही है। थोड़े से लाभ के लिए आप बहुत बड़ी हानि कर रहे हो, जबकि पहले थोड़ा, अब मान के चलो गाय से थोड़ा बहुत किसी की हानि होती रही है, पर लाभ कितना हो रहा है उससे, उस पर विचार नहीं कर रहे। अब देखो यहीं पर हम लोग बैठे हैं, ये प्यार का ही बना हुआ सोफा सेट है पूरा, कितना बढ़िया इसका सदुपयोग यहाँ महाराज जी कर रहे हैं। हमारे ऋषभ देवानंद जी महाराज जिनके सानिध्य में यह गौशाला सुरक्षित है। यहाँ पर अभी हमने दिव्य दृश्य देखा गायों का, सब गाय किस प्रकार से एक साथ दौड़ती हुई जा रही थी, तो ये हमारे लिए तो गौरव की बात है।
गौशाला में पराली के माध्यम से विभिन्न प्रकार के सजावटी सामान व अन्य प्रकार की सामग्रियाँ तैयार की जा रही हैं, जिन्हें लोगों को देखने के लिए भी रखा गया है। इसके अलावा ग्वालियर की रानी घाटी में भी विभिन्न प्रकार की चीज़ें पराली के माध्यम से तैयार की जा रही हैं, जिनमें डिस्पोजल दोना, पत्तल, कप सेट, ग्लास, सोफे, बेड एवं घर के सजावटी सामान भी तैयार किए जा रहे हैं, जो कि ना सिर्फ देखने में काफ़ी आकर्षक लगते हैं, बल्कि लोगों को काफ़ी लुभा भी रहे हैं।
पराली का यहाँ पे सदुपयोग, जिस पराली को अगर देखा जाए, अगर डिकम्पोज होने में, कृषि अवशिष्ट को डिकम्पोज होने में 80 दिवस लगते हैं, उसी 80 दिवस के अंतराल को यह कम करने की सबसे बड़ी फैक्ट्री है। जो हमारे गौ माता है, जो निराश्रित गौवंश है यहाँ पे, वह उनका आहार है। उस आहार को सेवन करके, पराली को सेवन करके वह हमारे को खाद देती हैं, जो पुनः धरती में वापस मिल जाता है तो प्रकृति की संपत्ति वापस प्रकृति को पुनः वापस मिल जाती है। जो यह पराली है, अगर रोजगार के दृष्टिकोण से देखा जाए तो इससे नाना प्रकार के प्रकल्प वर्तमान में चल रहे हैं, नए नवाचार चल रहे हैं, जिनको जानने की आवश्यकता है, उस कार्य पे कार्य करने की आवश्यकता है और कई फैक्ट्रियाँ चल रही हैं। जिस प्रकार से जो अक्षय ऊर्जा है, आज पेट्रोल की, डीजल की, कोयले की समस्या चल रही है, तो लोग इससे इथेनॉल बना रहे हैं, जिसका पानीपत में बड़ा प्लांट खुला हुआ है, जिसमें सौ टन की आवश्यकताएँ हैं। साथ के साथ इससे कागज़ बनाया जा रहा है, इससे प्लाई बनाया जा रहा है, इससे जो डिस्पोजेबल आइटम है जो आजकल भागवत भंडारे हो रहे हैं, उन भंडारों में जिस प्रकार से पन्नियों का प्रयोग होता है तो उसके संरक्षण के लिए भी हम इसके जो दोने पत्तल बन रहे हैं उसका भी हम प्रयोग कर सकते हैं। तो इतना यह बहुउद्देशीय है और इतना यह हमारे प्रकृति के लिए लाभदायक है।